हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो सितंबर मंथ की प्रिपरेशन को लेके मैं हर मंथ आप लोगों के साथ एक सेशन शेयर करता हूं कि आगे किस तरह से पढ़ाई करनी है। यानी अब हमारे पास सितंबर से लेके मई तक नाइन मंथ है। इन नाइन मंथ में अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो कैसे करें, और इन केस आपका सेल्फ डिसिप्लिन नहीं आ पा रहा है तो सिक्स ऑफ सितंबर से जो NEW BATCH स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के लिए आप वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं। क्योंकि देखिए एक चीज ध्यान रखिए, सही समय पे अगर सही डिसीजन लिया जाए तो उसका रिजल्ट हमेशा अच्छा होता है। कई बार हम डिसीजन लेते हैं पर वो राइट टाइम नहीं होता। कई बार हम जब सेल्फ स्टडी कर रहे होते हैं पर डिसिप्लिन नहीं होकर पढ़ रहे होते हैं, बिल्कुल आखिरी दो तीन महीने पहले सोचते हैं कि यार अब अभी तक सिलेबस भी प्रॉपरली नहीं हुआ, टेस्टिंग भी नहीं हुई, अब ज्वाइन करते हैं फास्ट ट्रैक या क्रैश कोर्स, जब तक कई बार इतने लेट हो जाते हैं कि सिलेबस कवर करना मुश्किल होता है। तो मैं आप सबको एक बात बोलूंगा कि जो भी आप कर रहे हैं, चाहे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, चाहे बैच ज्वाइन कर रहे हैं, पर टाइम पे करिए। अगर आपने मन बनाया है कि आपको एमसीए करना है तो आज एमसीए के लिए हमारे पास कई सारे ऑप्शन, अच्छे ऑप्शन है। नंबर वन NIMCET, इसके अलावा आप एक सीयूटी भी एक ऑप्शन हो गया जिसके थ्रू आपको कई सारी अच्छी यूनिवर्सिटी मिलेंगी। तो मैं आपको पहले बता देता हूं कि हम नाइन मंथ में किस ढंग से प्रिपरेशन करेंगे, NEW BATCH में किस ढंग से सिलेबस को कवर किया जाएगा, यदि आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो आपको क्या करना है। ये सारे सेशन, ये सेशन आप सबके लिए यूजफुल है। और इस साल का रिजल्ट आपने देख लिया है कि Impetus Gurukul का रिजल्ट पूरे इंडिया में सबसे अच्छा रिजल्ट है और मैं उम्मीद करूंगा कि इसी तरह का रिजल्ट आप लोग भी लेके आए, ऐसी ही रैंक लेके आए। अभी आप देख ही रहे हैं सेकंड, सिक्स, नाइन, इलेवन, ट्वेल्व, फोर्टीन और रेगुलर मैं इंटरव्यू भी डाल रहा हूं। आप इन लोगों के इंटरव्यू जरूर सुनिए, क्योंकि आप जब सुनेंगे तो इसमें क्लासरूम बच्चा भी है, ऑनलाइन बच्चा भी, यानी आप क्लासरूम ज्वाइन करके भी रिजल्ट दे सकते हो और अगर किसी कारण से क्लासरूम नहीं कर पा रहे तो ऑनलाइन में भी उसी क्वालिटी की ट्रेनिंग आपको मिलेगी, आप दे सकते हैं। क्योंकि Impetus Gurukul का जो तरीका है, नंबर वन की क्लासेस काफी डिटेल में होती है, दूसरा टेस्टिंग, रिवीजन मॉडल, ये सब कुछ इतना वेल प्लान्ड है कि इसके बाद आपको कहीं किसी तरह की कोई गाइड तक की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कि अब हमारे पास नाइन मंथ है। नाइन मंथ कहने को सफिशिएंट टाइम भी है और हो सकता है इनसफिशिएंट टाइम भी हो, डिपेंड कि आप अभी कहां स्टैंड कर रहे हैं। तो आप सभी लोग अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो किन बातों का ध्यान रखें, और अगर नहीं कर रहे हैं और आपका अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो मैं बोलूंगा इमीडिएटली एक्शन लें और जो सिक्स सितंबर का बैच है उस बैच को ज्वाइन करके एक प्रॉपर वे में पढ़ना चालू करें। तो सिक्स सितंबर को twenty four, twenty, sorry, twenty three और ट्वेंटी फोर के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन, ऑफलाइन मतलब क्लासरूम प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है। इस बैच में पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा, इवन क्विक रिवीजन भी होगा, ट्वेंटी थ्री वालों के लिए बता रहा हूं। और अगर आप ट्वेंटी फोर वाले हैं तो आपका सिलेबस थ्री टाइम्स कवर होगा। अब बात करते हैं कि हमारे पास किस ढंग से हमें पढ़ना चाहिए, क्या रोड मैप होना चाहिए। हमारे पास मंथ है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई एंड में, हो सकता है जून में हो जैसे इस बार हुआ, पर अभी मैं मान लेता हूं कि ये हमारे पास नाइन मंथ है। इस नाइन मंथ को अगर प्रॉपर वे में यूटिलाइज किया जाए तो इधर सेल्फ स्टडी और क्लासरूम कोर्स जो भी या ऑनलाइन कोर्स जो भी आप करते हैं, आप एक अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं। बट कमिटमेंट और डिसिप्लिन, क्योंकि अभी जो सिक्स सितंबर से 23 के लिए बैच स्टार्ट हो रहा है वो एल बैच है, यानी कुछ बच्चे ऑलरेडी काफी पहले से पढ़ाई कर रहे हैं। तो जब कोई इतने पहले से पढ़ाई कर रहा है तो आपको उससे भी फाइट करनी है और खुद से भी फाइट करनी है। नाइन्थ मंथ में ना केवल सिलेबस कवर करना है बल्कि एक अच्छी रैंक भी लानी है। और आप सब लोग देख रहे हैं कि पिछले दो तीन साल से नंबर्स की मार्जिन बहुत बढ़ती जा रही है, यानी आज से तीन साल पहले जिस नंबरों पे टॉप कॉलेज मिल जाता था, 500 550 तक के नंबर पे टॉप एनआईटी मिल जाता था, आज उस रैंक उस नंबर पे एनआईटी भी नहीं मिल रहा है। यानी इस बार जैसे आपको देखा होगा कि NIMCET 22 में जनरल वालों के लिए साढ़े पांच सौ नंबर के आसपास जाके कॉलेज मिला है और उससे ऊपर के मतलब 600, 650, 700 के रेंज पर टॉप कॉलेज मिले। तो जब इतना हाई स्कोर लाना हो और इतने हाई स्कोर की तैयारी करनी है तो एक वेल प्लान्ड तरीके से पढ़ाई करना चाहिए, क्योंकि ना केवल आपको पढ़ना है बल्कि अभी अपने आप को आपको यह भी चेक करना है कि आप कहां स्टैंड कर रहे हैं। क्योंकि अगर आपने ये चेक नहीं किया, कई बच्चे क्या होता है जैसे सेल्फ स्टडी वाले कई बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर हमें टेस्ट सीरीज कब ज्वाइन करना चाहिए। मैं बोलता हूं कब ज्वाइन करना चाहिए मतलब, वो बोलते हैं सर हम सोचते हैं सिलेबस खत्म कर लें फिर करेंगे। मैं पूछता हूं उनसे, सिलेबस खत्म करने के बाद अगर आपने टेस्ट सीरीज ज्वाइन की और आपके स्कोर अच्छे नहीं आए तो इंप्रूवमेंट के लिए तो टाइम बचेगा ही नहीं। तो टेस्ट सीरीज कब ज्वाइन करना चाहिए? अगर आप टेस्ट सीरीज, अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो मैं कहूंगा टेस्ट सीरीज ज्वाइन करो, क्योंकि Impetus Gurukul की टेस्ट सीरीज का मतलब है आपको वीकली पढ़ना क्या है, कौन कौन से टेस्ट दोगे और उन Test paper के लाइव एनालिसिस भी मिलते हैं। और इतनी ज्यादा क्लासेस, मतलब जितनी क्लास Test paper एनालिसिस की टेस्ट सीरीज कोर्स में होती है उतनी तो लोग साल भर की रेगुलर क्लासेस भी नहीं देते। इसके अलावा टेस्ट सीरीज वाले बच्चों को भी Study Material मिलता है। अब ये उनके लिए जो हाईली सेल्फ डिसिप्लिन है, अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो आपकी कम से कम एवरी डे सिक्स आवर की पढ़ाई होनी चाहिए अगर ये नाइन्थ मंथ में क्रैक करना है, और वो भी टाइमली सिलेबस खत्म करना चाहिए। कैसे करेंगे वो भी मैं आपके साथ आ रहा हूं वन बाय वन कि कितने, क्योंकि आपके पास अगर मैथ्स की बात करें तो मैथ्स के मेजर टॉपिक हैं algebra, trigonometry, calculus, 2D, vector and statistics और मिसलिनियस। और इसके अलावा आपको लॉजिकल रीजनिंग पढ़नी है, इसके अलावा आपको कंप्यूटर और इंग्लिश को भी देखना है, स्पेशली कंप्यूटर को भी देखना है। तो अगर आप इन कॉम्बिनेशंस को प्रॉपर वे में पढ़ेंगे तो फायदा होगा। तो अगर आप लोग six to eight hour self study कर रहे हैं तो मैं कहूंगा आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहिए। एक प्रॉपर मैनर में Impetus Gurukul की टेस्ट सीरीज के साथ पढ़ोगे। इम्पिटस की टेस्ट सीरीज और बाकी जगह की टेस्ट सीरीज में बहुत डिफरेंस होता है, इसलिए कई बार बच्चे बोलते हैं कि सर फी को लेके, मैं बोलता हूं पहले टेस्ट सीरीज को समझो, क्योंकि इस टेस्ट सीरीज में test series, Test paper, उनके live analysis, study material, weekly आपको क्या पढ़ना है, वीक में कम से कम टू थ्री क्लासेस होती हैं जो टेस्ट कभी-कभी फोर फाइव भी हो जाती हैं जो Test paper एनालिसिस की होती है। बाकी जगह पे क्या होता है, अक्सर Test paper और उनके सॉल्यूशन प्रिंटेड फॉर्म में मिलते हैं। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। पर टेस्ट सीरीज का फायदा उन बच्चों के लिए बहुत बेनिफिशियल है जो कि सेल्फ स्टडी में डिसिप्लिन पढ़ रहे हैं। अब मान लीजिए कि आप डिसिप्लिन पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं या आपके बार-बार डाउट आते हैं और आपके डाउट भी हैंडल नहीं हो पाते और किस टॉपिक को कहां से स्टार्ट करें, कहां तक ले जाएं, मैथ्स वीक है, एक टॉपिक को पढ़ने में वन मंथ लगा रहे हैं, ऐसे सभी बच्चों को बोलूंगा आप लोग जो सिक्स सितंबर से बैच स्टार्ट हो रहा है उसको ज्वाइन करो, क्योंकि मैं हर टॉपिक को बहुत ही बेसिक लेवल से पढ़ाना चालू करता हूं और पता भी नहीं चलता एडवांस लेवल तक जाता है। इसमें आपको वीक में लगभग वीक में मिनिमम टू मैक्सिमम, मिनिमम बता रहा हूं, एट टू टेन क्लासेस मिलती है, यानी लगभग हर दिन दो क्लासेस होती हैं। इसके अलावा संडे को टेस्ट होता है। टेस्ट में भी आपको एक तो वो टॉपिक का टेस्ट होता है जो करंट चल रहा है, एक लॉजिकल रीजनिंग का टेस्ट होता है और एक क्यूमुलेटिव टेस्ट भी होता है, यानी जो आप पढ़ चुके हैं उसका भी टेस्ट होता है। फिर इन्हीं Test paper का अगले वीक में मंडे से लेके वेडनेसडे के वीक में एनालिसिस होता है। ये Test paper का एनालिसिस टेस्ट सीरीज वाले बच्चों को भी मिलता है। बाकी ये जो रेगुलर क्लासेस हैं उसके थ्रू आप अपने सिलेबस को कवर कर सकते हैं। तो इसमें क्या होगा कि अगर आप जैसे आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं या सेकंड ईयर के हैं, राइट टाइम में ज्वाइन करें और घर पे रहते हुए भी आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं, अनलेस एंड अनटिल कि अगर आपकी घर पे ऑनलाइन कोर्स में डिसिप्लिन नहीं आ रहा, क्योंकि ऑनलाइन कोर्स के साथ आपका सेल्फ डिसिप्लिन थोड़ा सा लगता है, बाकी तो मैं बनवा लेता हूं, क्योंकि जब क्लास करोगे, आप रोज क्लास करोगे तो आपको वर्क भी करना पड़ेगा, टेस्ट भी देना पड़ेगा, तो काफी हद तक। पर घर में अगर घर छोटा है या पढ़ाई प्रॉपर नहीं हो पा रही तो मैं कहता हूं क्लासरूम में भी शिफ्ट हो सकते हो। तो जो ऑनलाइन की फी होती है वो क्लासरूम कोर्स की फी अलग होती है, उसमें माइनस भी हो जाती है। फी को लेके मैं कभी भी सेशन में नहीं बोलता क्योंकि हर कोर्स की फी अलग होती है, आप कंफ्यूज ना हो जाएं। उसके लिए डिस्क्रिप्शन में Impetus Gurukul के ऑफिस का भी नंबर है, इसके अलावा Website की भी डिटेल है, आप वहां से जाके सारी डिटेल ले सकते हैं। तो इस तरह से इस बैच को कवर किया जाएगा और इस बैच को जो सिक्स सितंबर से स्टार्ट होगा इसका फेब या मार्च तक सिलेबस कवर होगा, फिर एक शॉर्ट रिवीजन होगा। और अभी ये मानते हुए चल रहे हैं कि मई में एग्जाम है, हो सकता है जून में हो या कभी भी। इसके अलावा इस बैच के साथ हम ऑल इंडिया एमसीए को लेके चलेंगे, जिसमें आप डीयू का एग्जाम हुआ, सीयूटी के थ्रू आप बीएचयू या जेएनयू इन सबको कवर करोगे, इसके अलावा जामिया का है ना, इसके अलावा सीईटी महाराष्ट्र का। अब मैं आपको एक और बात बता दूं, हमारे यहाँ अभी भी 22 के बैच का एंड नहीं हुआ है। अभी 22 के सीयूटी की क्लास चल रही है, अभी उसके पहले जामिया की थी, महाराष्ट्र की थी, और इसके बाद जैसे ही सीयूटी का एग्जाम होगा डीयू की क्लास स्टार्ट हो जाएगी।
यानी जब तक आखिरी एग्जाम नहीं होता है, जब तक ये कोर्स कंटिन्यू रहता है, टेस्ट पेपर्स होते हैं, उनकी एनालिसिस क्लासेस होती हैं, सब कुछ कंटिन्यूअस चलता रहता है। तो आप एक प्रॉपर तरीके से, क्या होता है जब हम किसी के गाइडेंस में पढ़ने लगते हैं तो हमारी सारी कंफ्यूजन खत्म हो जाते हैं। कहने को देखें तो हम आज ढेरों मटेरियल मिल जाएगा आपको, ढेरों यूट्यूब पे वीडियो मिल जाएंगे, पर उससे कंफ्यूजन और बढ़ने लगता है क्योंकि मटेरियल बहुत ज्यादा मिल जाता है, हमें एक ही टॉपिक को दस पढ़ाने वाले लोग मिल जाते हैं और कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैं आप सबको ये बोलूंगा, एक तो फॉलोअर्स आप जिनको भी फॉलो कर रहे हैं कम से कम लोगों को फॉलो करें, उससे थोड़ा सा एक डिसिप्लिन वहीं आएगा। नहीं तो जैसे जब बच्चे हमारे यहाँ ज्वाइन करते हैं, मैं हर मंथ जब बैच स्टार्ट होता है, कई बच्चे जब ज्वाइन करते हैं सेल्फ स्टडी वाले, वो यही बोलते हैं सर एक तो बड़ी प्रॉब्लम ये कि हम एक एक टॉपिक को खत्म करने में दो दो तीन तीन मंथ ले लेते हैं, दूसरा किसी का कुछ देखा किसी का कुछ तो समझ में नहीं आता, तो समझने की जगह कंफ्यूजन और ज्यादा बढ़ जाता है। तो मैं आप सबको बोलूंगा कि सही समय पे अगर सही डिसीजन लेंगे तो फायदा मिलेगा। अब बात करते हैं थोड़ी सी सिलेबस की। तो अगर NIMCET के सिलेबस को लेके बात की जाए, ये याद रखिएगा ये ऑफिस का नंबर है, अगर NIMCET के सिलेबस को लेके बात की जाए तो हमारे पास सबसे बड़ा, पहले आपको एल्जेब्रा पढ़ना चाहिए। सबसे पहला टॉपिक आपको एल्जेब्रा पढ़ना चाहिए। अब जैसे अगर हम देखें तो NIMCET के सिलेबस में कॉम्प्लेक्स नंबर या रिलेशन नहीं है, पर इसका बेस आपको करना चाहिए क्योंकि आपको सीयूटी एंड अदर एग्जाम भी देना है। तो ये एल्जेब्रा का है, तो आपको जैसे लॉग का बेसिक करना चाहिए पहले, फिर उसके बाद quadratic, progression, binomial, determinant, matrices, P and C, है ना, सेट थ्योरी, ये सब आपको एल्जेब्रा का। अब मैंने आपको बोला हमारे पास नाइन मंथ है, तो लॉजिकली आपको सितंबर और अक्टूबर में पूरे एल्जेब्रा को अच्छे से खत्म करना चाहिए। जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं वो बच्चे ध्यान से सुने मेरी बात, क्योंकि मैं ये सेशन लेता हूं वो हर तरह के बच्चों के लिए लेता हूं और आपको पता है अगर और कई बच्चे इसको फॉलो भी करते हैं और उनको रिजल्ट भी मिलता है। तो सबसे पहले कि सितंबर और अक्टूबर में आपको एल्जेब्रा खत्म करनी है फुल फ्लेजेड। फिर बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्री की, तो ट्रिग्नोमेट्री को आप नवंबर में कंप्लीट करें, वन मंथ के लिए आप ले लें टाइम और पूरी ट्रिग्नोमेट्री को वन मंथ में कवर करिए, राइट। इसी तरह से इम्पीटस में भी सिलेबस चलेगा। तो वन मंथ में आपने नवंबर में ट्रिग्नोमेट्री खत्म की। फिर बात करते हैं दिसंबर से लेके जनवरी तक, मिड जनवरी तक, पंद्रह जनवरी तक आपको कैलकुलस को कवर करना चाहिए। फिर कैलकुलस के बाद आपको पंद्रह जनवरी से लेके, फिर छोटे टॉपिक हैं, तीस जनवरी तक आपको पूरी तरह से पूरी तरह से टू डी को कंप्लीट करना चाहिए। अच्छा, क्या होता है जब आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं मान लीजिए, तो आपको इसी ऑर्डर में टेस्टिंग भी होती है, तो आप अगर इसी ऑर्डर में पढ़ते जाएंगे तो एक तो ये कंफ्यूजन खत्म कि कौन सी गाइड करना है, क्योंकि आपको मटेरियल मिलेगा रेगुलर। क्लासरूम वाले बच्चे और ऑनलाइन वालों को भी यही पैटर्न रहता है कि यही मटेरियल मिल रहा है आपको, इसी मटेरियल के साथ साथ आपको ऐसे ही टेस्ट मिलते जाएंगे और आपको इन टेस्ट के एनालिसिस मिलते जाएंगे। तो तीस जनवरी तक आपने कोऑर्डिनेट खत्म की, फिर उसके बाद आपको एक फरवरी से पंद्रह फरवरी के बीच में वेक्टर कंप्लीट करनी है और बचे हुए टॉपिक को प्रोबेबिलिटी आप अलजेब्रा के साथ ही कर लीजिएगा और पंद्रह दिन में यानी फरवरी एंड तक आपके सिलेबस को आप एंड कर सकते हैं। बट केवल मैथ्स अकेली नहीं पढ़नी है, मैथ्स के साथ साथ आपको एलआर भी पढ़नी है। जैसे मैं अपने नए बैच में यही लेके चलूंगा। हम लोग अभी क्या करते हैं कि आपको मैथ्स की लगभग वीक में फाइव टू सिक्स क्लासेस मिलेंगी और क्यूए एलआर की आपको थ्री टू फोर क्लासेस। ये एक कॉम्बिनेशन के साथ, ये मिनिमम बता रहा हूं, ये इस तरह से चलती है। तो क्या होता है कि मैथ्स के पैरेलली आपको एलआर भी पढ़ना है, क्वांट भी पढ़ना है और जैसे ही खत्म हो कंप्यूटर पढ़ लो। कंप्यूटर में बहुत थोड़ा सा सिलेबस है, तो आपको ये पूरा 28 फरवरी तक खत्म करना। एंड सेम थिंग आपको रीजनिंग भी इसी ऑर्डर में करनी है और रीजनिंग के लिए आपको पर डे वन आवर देना है। सितंबर, अक्टूबर और नवंबर में आपको पूरी तरह से ये कवर करना है। वैसे तो दो महीने लगते हैं, पर मैं हायर साइड के आप धीरे धीरे पढ़ें, पर पढ़ें। तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में आप रीजनिंग को कवर करें। रीजनिंग के टॉपिक है coding, decoding, blood relation, puzzle sense, direction sense, ये सब टॉपिक आप सितंबर अक्टूबर में कवर करें, नवंबर तक कर लें। फिर उसके बाद दिसंबर में आप दिसंबर से 15 जनवरी तक एप्टीट्यूड को करें और एप्टीट्यूड को बहुत बेस लेवल पे करना, क्योंकि एडवांस लेवल का एप्टीट्यूड नहीं आता और बैंकिंग, एसएससी वगैरह का जो एप्टीट्यूड है वो नहीं, NIMCET का जो एप्टीट्यूड है वो मैथ्स पे बेस्ड होता है। इस तरह से आप अपने एचसीएफ रेशियो, परसेंटेज, एवरेजेस, ये पूरा आप 15 जनवरी तक खत्म कर लें, राइट। उसके बाद आपको कंप्यूटर फंडामेंटल करना है, जो कि आप आराम से इजीली फरवरी एंड तक कंप्लीट कर लेंगे। यानी आप एक एंड पर मैथ्स को फरवरी एंड तक कवर करेंगे और दूसरे एंड पर लॉजिकल रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और इसके अलावा कंप्यूटर फंडामेंटल को फेब एंड तक कवर कर लेंगे। अब उसके बाद ऐसा नहीं है कि क्या करना है, उसके बाद मार्च अप्रैल में आपको पूरे टॉपिक का एक क्विक रिवीजन करना है, जो कि हम करवाएंगे, जो रेगुलर बैच में होगा, जो आपको सिक्स सितंबर से स्टार्ट कर रहे हैं, तो आपका क्विक रिवीजन होगा। और फाइनल टेस्ट सीरीज तो जनवरी से ही स्टार्ट कर दी जाएगी और इधर पे भी आपकी टेस्ट सीरीज चलेगी। बस अभी फिर आपके Test paper रेगुलर होने लगेंगे और टेस्ट की फ्रीक्वेंसी ऑलमोस्ट एवरी डे वन और बाद में तो टू टेस्ट हो जाएंगे। इस तरह से एक प्रॉपर मैनर में अगर आपने पढ़ाई की तो फायदा होगा। तो जो मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप ये सेल्फ डिसिप्लिन में फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, मान लीजिए आपको खुद समझ में आता है दस दिन पंद्रह दिन हो सकता है आपको एक महीने, क्योंकि मेरे पास जब ज्वाइन करते हैं पिछले दो महीने तीन महीने में अपना रिकॉर्ड देख लें, अगर आप में ये चीज की कमी है सेल्फ डिसिप्लिन की, मैं कहूंगा अभी भी वक्त है, सही समय पे सही एक्शन लेने का रिजल्ट पॉजिटिव होता है।
सही एक्शन लें पर गलत टाइम पे लें, उसका रिजल्ट कभी भी आप पॉजिटिव नहीं पा पाएंगे। तो ऐसे में आप बिल्कुल गड़बड़ ना करें। कई बच्चे क्या होता है कि जेई मेंस की प्रिपरेशन करने लग जाते हैं, उनको लगता है वही तो सिलेबस है एनडीए की, वो दोनों ही गड़बड़। सबका मैनेजमेंट, सबके क्वेश्चंस का लेवल और सबका टाइमिंग अलग-अलग होता है। तो आपको किस तरह से पढ़ना है, किस तरह से टेस्ट देना है, ये सारी चीजें बहुत अच्छे से इस बैच में होंगी। तो जो सिक्स सितंबर का बैच है उसके लिए रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी ओपन हो चुके हैं और आप भी उसके लिए इमीडिएटली रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। उसके लिए आपको live dot impetus gurukul dot com पे जाएंगे तो आपको सिक्स सितंबर बैच लिखेगा। कई सारे बैच देखेंगे, कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि एवरी मंथ होते हैं। तो सिक्स सितंबर वाले बैच को आप जाके क्लिक करेंगे और वहां से इस कोर्स को लेते ही क्लासेस चालू हो जाएंगी। फिफ्थ सितंबर को मैं पहले इंट्रोडक्शन क्लास लूंगा कि पूरे मंथ में कैसे पढ़ने वाले हैं और आगे तक, और फिर उसके बाद आप सिक्स से क्लास करेंगे। रेगुलर क्लास होंगी, रेगुलर डीपीटी और TWPT, daily practice test, topic wise test, weekly test, weekly आपकी पढ़ाई चलती रहेगी। एक प्रॉपर मैनर में आप नोट्स बना के पढ़ाई करेंगे, किसी तरह की कोई बुक की जरूरत नहीं पड़ेगी। बिल्कुल पॉसिबल है कि आप अभी भी वक्त रहते हुए अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं। अब बात आती है कि यदि आपका मैथ्स बहुत वीक है तो क्या करें। कई बच्चों का मैथ्स वीक होता है, इलेवेंथ ट्वेल्थ में नहीं होता। इम्पीटस में ऐसे भी बच्चे हैं जिन्होंने इस बार भी और हर साल एक अच्छी रैंक देते हैं, जिनका कभी मैथ्स नहीं होता वो भी मैथ्स सीख सकते हैं, क्योंकि मेरी आदत है कि मैं बहुत ही बेसिक से लेके जाता हूं। इसीलिए इस बार हम लोगों ने और नाइन्थ टेंथ लेवल पे बच्चों को ले जाके पढ़ा रहे हैं कि आपका बेस जहां पर गड़बड़ है उसको स्ट्रॉन्ग करो। तो अगर आपका बेसिक गड़बड़ है तो मैं आपको बोलूंगा कि एक बार आप नाइन्थ की मैथ्स में से नंबर सिस्टम, पॉलिनोमियल और linear equation in two variable पढ़ें, यही चीज टेंथ में भी पढ़ लें, आपको काफी कुछ बेस बन जाएगा। इस बात का ध्यान रखें। और ये भी टॉपिक है नाइन्थ टेंथ के, एचसीएफ, रेशो, परसेंटेज, इसके अलावा trigonometry, statistics, probability, coordinate geometry. ये अगर आपने नाइन्थ टेंथ से पढ़ लिया तो आपको इसका फायदा मिलेगा। और नाइन्थ टेंथ से पढ़ने के लिए आप एनसीईआरटी की बुक ले सकते हैं। तो मेरे इस सेशन का यही पर्पस था। डिसीजन बेटा आपको लेना है, आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं well and good, classroom join करना चाहते हैं well and good, online course join करना चाहते हैं well and good, test series करना चाहते हैं वेल एंड गुड, बट कुछ ना कुछ जरूर करिए, एक्शन करिए, सोचिए मत। सोचने में कई लोग सालों निकाल देते हैं। कई बच्चे ऐसे भी मेरे मैंने देखे हैं जो फर्स्ट ईयर से मुझसे बात करते हैं, फर्स्ट ईयर खत्म, सेकंड ईयर खत्म, फाइनल ईयर खत्म, उसके बाद ड्रॉप में जाके सोच रहे होते हैं। मैं बोलता हूं बेटा, क्योंकि मेरे पास तो मैसेज भी होते हैं कि आपने इतनी पहले डिसाइड किया था और आज तक आप नहीं सोच पाए, इसलिए रिजल्ट है। आप देखो जब आप ये रिजल्ट देख रहे हैं, जैसे मैं बात करूं हर्ष गोयल की, सेकंड ईयर से ज्वाइन कर लिया था बच्चे ने, सिक्स रैंक पे आप देख रहे हो, तो ये बच्चे कभी से पहले से ज्वाइन करके रखते हैं, उसका उनको फायदा मिलता है। तो आप अभी ये मत सोचिए कि काश मैं सेकंड ईयर से कर लेता, काश मैं फर्स्ट ईयर से, इसका समय नहीं है। आपका एग्जाम ईयर 23 है, 24 है, 25 पर अगर आपने ये सोच लिया कि आपको एमसीए करना है और अब कोई कंफ्यूजन नहीं है, तो टेक अ एक्शन।
फिर एक्शन लीजिए और एक्शन लेने के बाद पीछे मुड़ के मत देखिए, पढ़ाई करिए, खुश रहिए और जो भी डिसीजन लो, कई लोग कंफ्यूज भी होते हैं, मैं कहता हूं हमेशा कोई एक डिसीजन तो लो और फिर उस डिसीजन को फुल प्रूफ करो, क्योंकि देखिए ये पीजी डिग्री है, लास्ट डिग्री है, जितने अच्छे कॉलेज से लेंगे उतना अच्छा फायदा होगा। आज हम देखें तो किसी भी एनआईटीज में एवरेज प्लेसमेंट 10 से 12 लाख के बीच में और हाईएस्ट 30 30 40 40 लाख तक जा रहा है। आज बी वाला बच्चा भी एमसीए दे रहा है क्योंकि उसको बी के प्राइवेट कॉलेज के बाद उतनी अच्छी जॉब नहीं मिलती, तो देन वो एमसीए के थ्रू करता है। मैं आपको भी बोलूंगा एमसीए करना या बी करना टफ नहीं है, पर अच्छे कॉलेज से करने की वैल्यू होती है, इसलिए आप भी कंप्रोमाइज ना करें। अगर आपने इस साल NIMCET दिया है 22 और बाई चांस आपकी रैंक अच्छी नहीं है और आप सीयूटी नहीं देना चाहते या आपका मन केवल एनआईटी जाना है, तो आप ड्रॉप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 1 या 2 ड्रॉप से, 3 ड्रॉप से, ड्रॉप से कोई दिक्कत नहीं होती। अगर आपने अच्छे कॉलेज से कोई भी कोर्स किया होगा तो ये ड्रॉप मैटर नहीं करेगा, इसलिए आप सही समय पे सही एक्शन लीजिए। Thank you and all the best.